नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज का जो वीडियो का टॉपिक है, इसमें मैंने दो टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश की है। एक तो बर्ड्स को नेचुरल कैल्शियम हम क्या दे सकते हैं, क्योंकि आपको पता है अब अगस्त के बाद सितंबर अक्टूबर जो है हमारा ब्रीडिंग का सीज़न आएगा और ऐसे में जो है बर्ड्स की कैल्शियम रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है। हम बर्ड्स को घरेलू ऐसी क्या चीज़ दे सकते हैं? देखिए, जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुओं के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। आपने देखा होगा अंडे के छिलके जो होते हैं, अंडे के छिलके जो हैं, यदि आप अंडा खाने के बाद जो छिलका बचता है उसको एक जगह इकट्ठा करते रहिए, जब काफ़ी सारे छिलके इकट्ठे हो जाए उनको बारीक पीस करके चूरा बना लीजिए। ये सबसे बढ़िया कैल्शियम है आपके बर्ड्स के लिए। यानी इसको क्या है, आप बर्ड्स को जो भी आप खाना देते हो, जैसे इसको कोई सॉफ्ट फूड वगैरह देते हो तो उसमें आधा चम्मच एक चम्मच उसके ऊपर स्प्रे करके दे दीजिए, तो बर्ड्स की ऑटोमेटिक कैल्शियम पूर्ति हो जाएगी। या दूसरा जो है उबले हुए चावल जो होते हैं वो भी जो है कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होते हैं, वो एक सॉफ्ट डाइट का काम भी करते हैं। तो यदि आप अपने बर्ड्स को बॉइल्ड राइस देते हैं तो ऑटोमेटिक जो है कैल्शियम की पूर्ति आपकी हो जाएगी। हरी सब्जियों के अंदर जो सबसे अधिक जो कैल्शियम होता है वो मटर के अंदर होता है। आप अपने बर्ड्स को साबुत मटर बिना छिली हुई आप अपने बर्ड्स को दे दीजिए, उसके जो छिलके में होता है कैल्शियम बहुत अधिक मात्रा में होता है, तो आप देखेंगे ऑटोमेटिक बर्ड्स उस छिलके को बहुत अच्छी तरीके से आप कह सकते हो बहुत टेस्ट लेकर के खाता है, वो एक कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स होता है। इसलिए बर्ड्स को यदि आप कैल्शियम देना चाहते हो और आपके पास कोई चीज़ अवेलेबल नहीं है तो ऑटोमेटिक ये तीन चीज़ें ईजिली हमारे सभी के घरों में अवेलेबल हो जाती है और ये कैल्शियम के बहुत ही अच्छे सोर्स हैं। और ब्रीडिंग सीजन में जब आपकी बर्ड्स की कैल्शियम रिक्वायरमेंट बहुत अधिक होती है तो ऑटोमेटिक यदि आप अपने बर्ड्स को देते हैं तो आपको ब्रीडिंग का जो रिजल्ट है सक्सेसफुल रेट काफ़ी हंड्रेड परसेंट मिलेगा। यानी आपका बर्ड जो चार से छः अंडे देता है वो आठ से दस अंडे तक भी दे सकता है। और दूसरा सबसे बड़ी बात, जो अंडे होंगे वो है काफ़ी हेल्दी होंगे। यानी हेल्दी का मतलब उनका जो शेल होगा ऊपर से काफ़ी स्ट्रॉन्ग होगा। नहीं तो देखा होगा कैल्शियम डेफिशिएंसी में ऊपर का शेल इतना पतला होता है, लचीला होता है कि उसमें कई बार अंडा टूट भी जाता है और जो बच्चा होगा काफ़ी कमज़ोर होता है। इसलिए यदि आपका बर्ड्स में कैल्शियम प्रॉपर आपने डाइट में दिया तो ऑटोमेटिक अंडा हेल्दी होने से उसका जो फ्यूचर जनरेशन होने वाला बच्चा भी काफ़ी हेल्दी होगा। एक जो समस्या आती है ब्रीडिंग सीजन के दौरान कि बर्ड्स आपने मटकियाँ तो लगा दी है अपने पूरे घर के अंदर, लेकिन बर्ड्स मटकी के अंदर नहीं जा रहा है, ब्रीडिंग नहीं कर पा रहा है। ऐसी क्या चीज़ हो या कहाँ पर हम गलती करते हैं कि मटकी लगाने के बाद भी आपके जो बर्ड्स हैं, लव बर्ड्स हैं, वो ब्रीडिंग नहीं कर पा रहे हैं। देखिए, आपको पता होना चाहिए, एक तो मटकी का साइज मीडियम साइज का होना चाहिए। ज़्यादा छोटी मटकी में भी बर्ड्स जो है कंफर्टेबल नहीं होता है, तो बर्ड्स उसके अंदर जाना प्रेफर नहीं करता है, क्योंकि आपको पता है कि बर्ड छः से आठ अंडे देता है। यदि आपकी मटकी का साइज छोटा होगा तो बर्ड्स उसके पहली बात तो उसमें अंदर जाएगा नहीं। जाने के बाद यदि अंडे रखने के बाद उसमें काफ़ी स्पेस कम होता है तो ऑटोमेटिक कई बार क्या होता है, बर्ड्स उस भीड़ को देख करके या स्पेस कम होने की वजह से बर्ड्स अगली बार से उस मटकी के अंदर जाएगा नहीं। इसलिए मीडियम साइज की मटकी लीजिए। मटकी के साथ साथ आप ही मान के चलिए ये आपके दोनों हाथ है, उसका बेस इतना होना चाहिए आपके दो दोनों हाथ में आ जाए, इतनी बड़ी मटकी आपको लेनी चाहिए। जो सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि बर्ड्स मटकी के अंदर क्यों नहीं जा रहा है, क्यों नहीं सेटल होता, बर्ड्स क्यों डर रहा है बार बार मटकी, वो होता है बर्ड्स के अंदर जो एंट्रेंस आप मटकी के अंदर जो आप एंट्रेंस लगाते हो, मटकी के अंदर जो आप छेद करते हो जिसमें से आपके बर्ड्स ने अंदर और बाहर आने जाना होता है, यदि उसकी पोजीशन या उसकी लोकेशन आप कहोगे ठीक नहीं होगी तो बर्ड्स कभी भी मटकी के अंदर नहीं जाएगा, जाने से डरेगा या जाएगा तो ब्रीडिंग कभी भी नहीं करेगा। बर्ड्स की जो मटकी का छेद होता है ऑटोमेटिक मिड साइज से थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए, ताकि जब आपका बर्ड्स उसके अंदर जा करके बैठ जाता है, बैठने के बाद अंदर बैठने के बाद, क्योंकि उसमें बेडिंग मटेरियल भी होता है, बर्ड्स के एग भी होते हैं, जब बर्ड्स उसमें बैठ जाता है अंदर से बैठ करके बर्ड्स को बाहर का कुछ भी नजर नहीं आना चाहिए। तो इसी हिसाब से उसकी जो है एंट्रेंस की लोकेशन आप इस हिसाब से रखिए, उसका छेद की थोड़ा सा बे हाफ वाले बेस से ऊपर रहे और थोड़ा सा बड़ा हो, ताकि बर्ड्स बाहर अंदर जाने में उसको किसी प्रकार की तकलीफ ना हो। यदि किसी कारणवश आप उसकी लोकेशन या जो उसका जो एंट्रेंस है वो नीचे की साइड में कर देते हो, एक तो बर्ड्स को बाहर का सब कुछ नजर आएगा, बर्ड्स हमेशा डरता रहेगा। दूसरे बर्ड्स को जब वो बर्ड्स नजर आएगा तो आपका बर्ड्स दूसरे बर्ड्स को देख करके डरता रहेगा, अंडों के ऊपर बैठेगा नहीं। जब अंडों का टेम्परेचर ही मेंटेन नहीं कर पाएगा तो ऑटोमेटिक अंडे में से बच्चा नहीं बनेगा। इसलिए मटकी के अंदर उसकी एंट्रेंस की लोकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है ब्रीडिंग सीजन के दौरान, और मटकी का साइज। यदि आप इन दो चीज़ों का ध्यान रख लेंगे तो आप ब्रीडिंग में आप सक्सेसफुल माने जाएंगे। इसलिए अपने बर्ड्स के अंदर ब्रीडिंग सीजन में मटकी का साइज, लोकेशन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दूसरा, एक मटकी से दो मटकी के बीच का जो डिस्टेंस होता है वो भी काफ़ी मैटर करता है कि बर्ड्स कंफर्टेबल रहे। ज़्यादा नज़दीक एक मटकी से दूसरी मटकी लाएं, क्योंकि बर्ड्स आपस में एक दूसरी मटकी में चला जाता है, कई बार गलती से जाकर के वहाँ पे फिर लड़ाई होने के चांसेस रहते हैं। ऐसे में फाइटिंग में क्या करता है, यदि बर्ड्स दूसरे की मटकी में घुस जाता है तो गुस्से में दूसरे बर्ड्स के अंडों को बाहर फेंक देता है। इसलिए उनकी जो लोकेशन है कम से कम उनके बीच में आ, 18 से 20 इंच का दोनों मटकियों के बीच में डिस्टेंस होना चाहिए। तो इस प्रकार आप एक मटकी में बदलाव करके भी आप अपने बर्ड्स के ब्रीडिंग को, रिजल्ट्स को इंप्रूव कर सकते हो। खाने के अंदर आप कैल्शियम दे सकते हो ताकि आपके बर्ड्स को रिजल्ट मिले, बहुत अच्छा मिले। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया है कि आपको बर्ड्स को खाने में कैल्शियम के सोर्स में घरेलू क्या-क्या चीज़ें देनी चाहिए। दूसरा, यदि आप ब्रीडिंग अच्छा चाहते हो तो बर्ड्स का घर कैसा होना चाहिए, उसकी लोकेशन कैसी होनी चाहिए। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।